सारी मुर्गियां सेल हो चुकी है और हमारा जो पहला बेच था मुर्गियों का वो भी सफलतापूर्वक निकल चुका है दोस्तों। हेलो गुड मॉर्निंग, नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूं कि आप सभी अच्छे होंगे, अपने फैमिली के साथ होंगे और बहुत ज़्यादा खुश होंगे। तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं हमारे इस फार्म के बारे में कि कैसे हमने इस मुर्गी पालन की शुरुआत करी, फार्मिंग की शुरुआत करी और फार्मिंग की शुरुआत करने के बाद हमें किन किन दिक्कतों का सामना करना पड़ा, कितनी दिक्कतें आई, कितनी मुश्किलें आई, कितनी प्रॉब्लम्स आई, इन सारी चीज़ों के ऊपर आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। तो दोस्तों आपके लिए इस video को देखना बेहद ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप एक छोटे फार्मर हैं और आप भी छोटे लेवल से फार्मिंग की शुरुआत करना चाहते हैं, चाहे वो मछली पालन हो या फिर मुर्गी पालन, तो इस video को देखना आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। दोस्तों सबसे पहले तो आपको कोई भी चीज़ को समझना होता है। दोस्तों चाहे वो कोई भी काम हो, सबसे पहले उसे समझना होता है, उसकी जानकारी लेनी होती है, उसके बारे में जानना होता है, नॉलेज लेनी होती है। सबसे पहले हमको यही काम करना होता है और मुर्गी पालन में भी यही काम करना होता है। सबसे पहले तो हमको जानना होता है कि मुर्गी पालन करते वक्त हमें किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, कि हमें मैनेजमेंट किस तरीके से करना चाहिए। इन सारी चीज़ों का हमें बहुत ज़्यादा ध्यान रखना होता है मुर्गी पालन में, क्योंकि मुर्गी पालन में जितना ज़्यादा प्रॉफिट है उतना ही ज़्यादा नुकसान है। तो हमें इन सब बातों का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि मुर्गी पालन एक ऐसा बिज़नेस है जिसमें बीमारियां भी बहुत ज़्यादा आती हैं। तो बीमारी का भी बहुत ज़्यादा हमको ध्यान में रखना होता है और बीमारी ना हो इसके लिए भी हमें कुछ मैनेजमेंट करना होता है फार्म के अंदर, ताकि फार्म में कुछ बीमारी अंदर ना आ सके। तो फार्म में अंदर ना आ सके बीमारी, उसके लिए हमें मैनेजमेंट सही ढंग से रखना होता है। जैसे कि आपका जो बिछावन होता है उसे गीला ना हो, ऐसा आपको करना होता है कि वो गीला ना हो, प्रॉपर तरीके से सूखा हो, नमी ना पहुँचे अंदर। ये सारी चीज़ों का आपको बहुत ज़्यादा अच्छे से ध्यान रखना होता है। पानी का जो डिब्बा होता है उसको भी सुबह शाम धोना होता है साफ़ तरीके से और अच्छे से रखना होता है। और जो आपका बर्तन होता है फीड का, उसको भी प्रॉपर साफ़ करके रखना होता है। तो इन सारी चीज़ों का आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना होगा मुर्गी पालन में। अगर आप पालन करना चाहते हैं मुर्गियों का, तो अगर आप अच्छे से फार्म की तैयारी करते हैं तो आप मुर्गी पालन में सफलतापूर्वक एक फार्मर बन जाते हैं।